हेलो बच्चों, कैसे हैं? आशा है सब बढ़िया होगा। बच्चों, आज आप मैं आप लोगों के लिए मैं एक स्टोरी लाया हूँ। आशा है कि ये स्टोरी आप लोग सुनेंगे और इसको जीवन में उतारने की कोशिश भी करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। स्टोरी कुछ ऐसी है कि एक शिल्पकार था। शिल्पकार समझते हो, जो मूर्तियाँ बनाता है। एक गांव के रास्ते से जा रहा था, धूप थी तो रास्ते में उसने एक पेड़ देखा, वो पेड़ के नीचे बैठ गया। अपना सामान लिए था, जो भी मूर्तियां बनाने का सामान होता है। अब कहते हैं जिसकी जैसी आदत होती है ना, वो काम करने लगता है। जैसे मैं टीचर हूँ तो अगर घर में कोई बच्चा मुझे दिख जाता है पास मोहल्ले का, तो मैं ये पूछता हूँ, बेटा कौन सी क्लास में हो, क्या पढ़ रहे हो। ऐसे शिल्पकार की अपनी आदत, उसने एक पत्थर उठाया, एक ईंट उठाई, छेनी हथौड़ी उठाई, उस पत्थर पे एक ठोकर मारी तो पत्थर उसके हाथ से छिटक गया। उसने दोबारा उस पत्थर को उठाया, दोबारा हाथ से छिटक गया। कई बार उसने ट्राई किया, चार पांच बार, बार बार वो पत्थर छिटक जाता था। तो गुस्से में आकर उसने उस पत्थर को फेंक दिया। अब उसने दूसरा पत्थर उठाया, दूसरा पत्थर आराम से गढ़ने लगा और दूसरा जो पत्थर था उसके छेनी हथौड़ी की चोट खाता रहा। शाम हुई, मूर्ति एक अच्छी तैयार हो गई। उसको उससे मतलब नहीं था, वो पेड़ के नीचे उसी मूर्ति को रख के चला गया। समय बीता, साल दो साल बाद वो आदमी उसी गांव से फिर निकला तो देखा एक गांव के किनारे मंदिर है, शाम का टाइम है, आरती हो रही थी। तो उसने देखा आरती का टाइम है, उसने हैंडपम्प था, हाथ मुंह धोया, एक पत्थर था उसके पास पे जूते अपने उतारे, आरती में खड़ा हो गया। जब आरती चल रही थी तो आदमी पहले तो मुस्कुराया, उसके बाद उसके आंखों से आंसू निकलने लगे। गांव वाले थे एक आधे जो पास पड़ोस में होते देख रहे थे। आरती समाप्त हुई, उसने प्रसाद लिया। तो गांव वाले ने पूछा, भाई साहब अब एक बात बताओ, आप पहले तो मुस्कुराए थे और उसके बाद आप रोने लगे, क्या कारण था? तो आदमी जो शिल्पकार था उसने कहा, मैं केवल इन दो पत्थरों की किस्मत को देख के, एक को देख के हंसा और दूसरे को मैं रोने लगा। वो जो सामने पूजा जा रहा है उसकी किस्मत को देख के मुझे हंसी आई और जहाँ पे मैंने अपने जूते उतारे थे उसको देख के मुझे रोना आ गया। फिर उसने सारा वृत्तांत बताया कि एक बार मैं आया था, धूप थी, इस पत्थर ने मेरी चोट सही थी, इसलिए आज ये भगवान की तरीके पूजा जा रहा है। इस पत्थर ने मेरे हथौड़े की मार को नहीं सहन की थी, मैं इसको फेंक के चला गया था, आज उस टीले पे लोग अपने जूते चप्पल उतारते हैं। बेटा, स्टोरी का सार बिल्कुल सिंपल है।
अगर आप कोई गार्डनर रखते हो, माली रखते हो, पेड़ की छटाई करता है तो उस पेड़ को शेप देता है, उस पेड़ को जड़ से नहीं काट देता। कुम्हार होता है बर्तन बनाने वाला, बर्तन बनाता है तो थाप देता है नीचे, जब वो मटकी बनाता है या कुल्हड़ बनाता है, इतनी तेज नहीं मार देता कि वो टूट जाए या वो मटकी खराब हो जाए। ऐसे बेटा आपके जीवन में आपके teachers होते हैं, बच्चे होते हैं, आपके teachers हैं, आपके parents हैं। क्या करते हैं वो? आपको डांटते हैं, मारते हैं, लेकिन इतना नहीं मारते कि आप एकदम खराब हो जाओ, आपको शेप देने की कोशिश करते हैं। तो आप उनके गुस्से को या उन्होंने गुस्से में आके आपको अगर एक आध थप्पड़ मार दिया तो उसको बेटा पॉजिटिव समझो, सेंसिटिविटी में आके, गुस्से में आके उनको गलत जवाब मत दो, उसको अच्छे समझो, आप भी एक देवता के तरीके पूजे जाओ। ठीक है, स्टोरी आज हमारी यही थी, इसको अपने जीवन में उतारने की कोशिश करना, इसका सार समझना। ओके बेटा, thank you.